हेलो गाईस आप सभी का बाला की रसोई यूटुब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है अंगारा पनीर बनाना तो आए श्टार्ट करते हैं अंगारा पनीर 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 अंगारा बनाने के लिए ये हमने चुथाई चम्मत जीरा लिया है चार लोंग ली है दो सुखी लाल मिर्ची और एक मोटी लाइची और एक टेज पता लिया है जिसके मैंने दो टुकड़े कर लिये है ये मैंने अदरक और लसुन का पेश्ट लिया है तीन मैंने बड़े प्याज लिये है इसको मैंने बारी कट कर लिया है चार मैंने टिमाटर लिये है इसको मैंने मिक्स डाल रही हैं उसके अंदर और आधा चम्मच में लाल मिर्ची पोड़ डाल रही हूं गरम मसाला भी आधा चम्मच और नमक आधा चम्मच आप अपने स्वादर नुसार ले सकते हैं तो आएए बनाते हैं यह मैंने एक कढ़ाई को गैस पे गरम होने के लिए रख दिया है मैं इसमें ओईल डालूँगी मैंने ओईल दो सरवी स्पून डाले हैं यह और यह हमारा ओईल गरम हो चुका है अब मैं इसके अंदर यह तेज पत्रे डाल दूँगी साथ ही सुखी मिर्ची मोटी लाइची और यह जीरा और लोंग डाल दूँगी इसमें अब मैं इसमें कटे हुए प्याल डाल दूँगी मैं बिल्कुर सिंपल सरी कैसे पजी रंगारा बनाऊंगी और इसे मैं अच्छे से बूर दूँगी प्याज को प्याज बूरने लगे हैं इन्हें मैं थोड़ा सा और बूरने दूँगी प्याज को और अब मैं इसके अंदर यह अदरप और लसुन का पेश्ट भी डाल दूँगी और यह हमारा प्याज और लसुन अदर का मसाला भून का तियार हो चुका है अब मैं इसमें यह तमाटर डाल दूँगी और इसे भी अच्छे से मिप्स करके मसाले को भून दूँगी तिछसे अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दूँगी अच्छे तरह पकने दूँगी अब मैं इस मसाले के अंदर यह पनी डाल दूँगी और इसे में ढपके दो से तीन मिनट तब पकने दूँगी और तो आईए चैक करते हैं यह देखो कितना अच्छा कलर आया है हमारे पनीर का इधर मैं गैस पे यह कोईले को मैं जलने के लिए रख देती हूं इधर हमारी यह पनीर की सब्जी बनकर त्यार दूँचुकी है गैस को मैं बंद कर देती हूं और पनीर को मैं एक बाउल में डाल लूँगी हमने सब्जी को एक बाउल में निकाल लिया हैं यह हमारा कोईला जल चुका है गैस को मैं ने बंद कर दिया है कोईले को मैं इस छोटी सी कटोरी के अंदर निकाल लेती हूँ इस छोटी सी कटोरी को इस सबजी के अंदर रख दूँगी और इसे मैं अब सबजी को मैं धूनी देऊंगी ये देखो धुआ हो गया है सबजी का इस कोईले का धुआ काफी अच्छा लगता है और इसे मैं ढख दूँगी और अब मैं इस ढखन को खोलूँगी और देखो कितने अच्छे से दुआ इस सबजी के अंदर अच्छे से रम गया है और ये हमारा अंगारा पनीर बनकर त्यार हो चुका है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेर करें और सस्क्राइब करना ना भूले